This is the nutrient value उसकी। अगर सौ ग्राम पत्ती की हम बात करें तो ये उसका न्यूट्रिएंट कंपोजिशन। अब हम क्यों गुजरात में हम खेती की बात कर रहे हैं? स्टीविया एक ऐसा पौधा है जो ज़्यादा रोशनी, मतलब जिसमें दिन का प्रकाश ज़्यादा रहता हो, उस जगह को पसंद करता है। जैसे परागुए का नेटिव है, परागुए में जो दिन है वो लंबे होते हैं, तो पौधे को रोशनी ज़्यादा समय तक मिलती है। तो गुजरात में भी ऐसे इलाके हैं जहां पर दस घंटे से ज़्यादा रोशनी होती है। तो हमने इसलिए गुजरात को चुना कि आपके क्षेत्र में मुझे लग रहा है ये अच्छा होगा, because ये पसंद करता है कि ऐसे इलाके जहां पर धूप जो है वो दिन में दस घंटे से ज़्यादा रहती हो, फोटो पीरियड ज़्यादा हो, तो ये ज़्यादा अच्छा डेवलप होता है। ठीक है। और इसकी जो खेती है वो वनस्पति दूसरी खेती के मुकाबले आसान है। ये एक बार लगाने से चार साल तक लगाना नहीं पड़ता, मतलब एक बार अगर आपने लगा दिया तो चार से पाँच साल तक आपके खेत में आप उसको काटते रहिए और पत्तियां लेते रहिए, तो बार बार आपको खेती में लगाने का झंझट नहीं है, आपको नहीं लगाना पड़ेगा। एक ये फायदा है इसमें, ठीक है। और बस इसमें ये समझने की जरूरत है कि हम किस तरीके से इसकी खेती करें हमारे किसान भाई, कि जिससे ये फायदा हो। ये जैसे मैंने कहा कि ये कुछ फायदे हैं कि भाई हम क्यों करना चाहते हैं स्टीविया। तो एक पोटेंशियल हाई वैल्यू क्रॉप है जो इंडिया में जो ऑलरेडी हो रही है, इंडिया में अच्छा होगा, मैंने बताया आपको। फिर मार्केट इसका अच्छा अवेलेबल है कि ऐसे लोग हैं जो आपके खेत में आए, आप अगर लगा लेंगे, आप पैदा करेंगे तो आपके खेत से ही आपका प्रोडक्ट जो है वो ले लेंगे और वहीं पर आपको पैसे भी दे देंगे, कुछ ऐसा व्यवस्था होगी तो आपको कहीं बेचने के लिए नहीं जाना पड़ेगा, एक फायदा। फिर हम लोग जो जिस मैं जिसे बात कर रहा हूं, तो मैं इसलिए बात कर रहा हूं कि हम आपको हर तरीके से स्टीविया की खेती के लिए टेक्निकल सपोर्ट, मदद जो भी हम कर सकते हैं वो आपकी हम करेंगे कि भाई कहाँ से पौधा मिले, कैसे खेती हो, किस प्रकार से उसको प्रोसेस करें, कहाँ उसको आप बेचेंगे, इसमें सारी जानकारी हम आपको उपलब्ध कराएंगे। ठीक है, एक ये फायदा हो गया। फिर एक ये है, जैसे मैंने कहा कि हार्डी क्रॉप है, अगर एक बार लग गई तो मरता नहीं है। बहुत मतलब जैसे कई बार होता ना कि बहुत कमजोर पौधे होते हैं कि एक बार लगा दिया बार बार मेंटेन करना पड़ता, नहीं, it's a hardy crop, एक बार लगा दिया तो फिर वो रहती है, अगर रूट स्टॉक उसका है तो नहीं मरता। और एक बार लगाने के बाद चार साल तक आप इससे फसल ले सकते हैं काटते हुए, एक ये फायदा। फिर एक एकड़ में करीब दो टन दो हजार किलो पत्तियां जो है पैदा होती हैं, पंद्रह से बीस, मतलब डेढ़ से दो टन के बीच में हमने माना, और अगर अच्छा तरीके से मैनेज करें तो करीब ढाई टन हो सकता है। तो ये हम अगर एवरेज मान के चलें दो टन, तो दो टन पत्तियां एक में होती हैं, करीब एक एक एक, एक एकड़ में हो जाएंगी।
और अगर हम भाव की बात करें तो इस वक्त अगर हम मान के चलें सौ रुपया किलो किसान के खेत से करीब बिक जाएगा। तो मोटे तौर पे हम ये कह सकते हैं कि दो लाख रुपया पर एकड़ अगर हम ठीक तरीके से खेती करें तो हमारे किसान भाई जो है उसको कर प्राप्त कर सकते हैं। थोड़ा मोड़ा इधर हो सकता है टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट इधर उधर, वो डिपेंड करेगा कि आप उसकी खेती किस तरीके से कर रहे हैं। फिर जैसा मैंने कहा इसके लिए ज़मीन कैसी चाहिए, ज़मीन चाहिए जैसे मूंगफली जिस ज़मीन में हो जाती है ऐसी मिट्टी, ऐसी ज़मीन जिसमें पानी न भरता हो, रेतीली सॉइल, सैंडी लोम या जिसको लोम सॉइल कहते हैं, दोमट मिट्टी, वो इसके लिए सबसे अच्छी होती है। तो पानी न भरता हो खेत में, एक ये आवश्यकता है कि अगर पानी भरेगा तो ये नहीं मर जाएगा। लेकिन हमारे यहाँ तो मूंगफली की खेती होती है सौराष्ट्र में काफ़ी इलाके में, तो पानी भरने का कोई सवाल नहीं है, तो पानी नहीं भरता, तो उस ज़मीन में स्टीविया की खेती बड़ी अच्छी हो जाती है। और इसमें ये देखा गया है कि थोड़ी ये क्रॉप जो है वो पी एच सेंसिटिव होती, मतलब एक एक जो मिट्टी होती ना उसका एक पैमाना बनाया गया बनाया गया कि भाई ये ये जो है अम्लीय मिट्टी है, ये क्षारीय है, तो ये अम्लीय मिट्टी में जिसका पी एच सात से नीचे हो या सात तक हो उसमें अच्छी होती है, ठीक है। तो इसमें ये हो जाती है। तो हम लोग इसलिए ये कहते हैं कि भाई आप जैसे खेती करा करने जा रहे हैं तो कम से कम एक बार उसमें उसकी मिट्टी जरूर टेस्ट करा लें कि भाई हमारी जो मिट्टी है वो कैसी है। तो ये तो सॉइल की रिक्वायरमेंट हो गई। फिर जैसा मैंने कहा कि टेम्परेचर गुजरात में अच्छा हो जाएगा, पच्चीस डिग्री से अड़तीस डिग्री सेल्सियस के बीच में हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे यहाँ जो टेम्परेचर है प्राय ऐसा आता है। ये बहुत ठंडे इलाकों में, जैसे अगर हम बात करें ऐसे इलाके जहाँ पर फ्रॉस्ट गिरता हो, जिसको हम कहते हैं ना पाला गिरता हो, वहाँ अच्छा नहीं होता है, या टेम्परेचर पाँच आठ डिग्री के नीचे आ जा रहा, वहाँ अच्छा नहीं होता। तो अगर ये मॉडरेट टेम्परेचर रहता है तो ये काफ़ी अच्छा हो जाता है गुजरात। और ये गुजरात में सूटेबल है इसीलिए कि पच्चीस से अट्ठाईस डिग्री और पंद्रह से पच्चीस डिग्री के बीच में अगर ये रहता है तो this is suitable. तो ये क्रॉप अच्छी है, ऐसी है जो गुजरात को सूट करती है। छः के नीचे आने से दिक्कत है। और फिर जैसे मैंने कहा कंडीशन प्लांटिंग के लिए सबसे अच्छा समय ये होता है, वैसे तो अगर पानी है तो कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन फरवरी में लगाना सबसे अच्छा होता है कि जैसे फरवरी में जब गर्मी की शुरुआत होनी होती है तब हम इसको खेतों में लगाएं तो सबसे अच्छा होता है। प्लांटिंग का तरीका ये है कि ये पौधा कटिंग से लग जाता है। जैसे जो होती ना, जैसे आपने पौधा देखा, उसकी ऊपर की कटिंग ले ली और कटिंग को मिट्टी में लगा दिया। तो नर्सरी बनाने का तरीका है, पहले हमें नर्सरी बनानी पड़ती, तो मिट्टी में लगा के पानी हम पौधा बना सकते हैं, कटिंग से बन जाता है। और कटिंग से एक पौधे से एक पौधा आपने लगाया, फिर एक पौधे से आप दस कटिंग अगले चार महीने में ले सकते हैं, और उस कटिंग से पौधे बनते जाते हैं। तो ये पौधे भी जो खेती अगर कोई किसान इच्छुक होगा तो हम लोग पौधे उसको उपलब्ध कराएंगे शुरुआत में, फिर वो किसान अपने आप खुद भी उसको मल्टीप्लाई कर सकता है। तो ये तरीका है कि हम इसको लगाएं। और जैसे फरवरी में आपने लगा दिया तो शुरू में करीब तीन से चार महीने लगते हैं उसके पौधे को पहला हार्वेस्ट लेने में। लेकिन इसमें बस ये होती, लगाने के बाद इसकी वीडिंग की व्यवस्था करनी पड़ती है। मतलब चूंकि ये फरवरी में लगा रहे हैं, जब पानी देते हैं तो इसके साथ दूसरे खरपतवार बहुत उगते हैं, वीड्स बहुत उगती हैं, तो हमें वीडिंग करनी पड़ेगी कि खरपतवार हम खेतों से निकालें, उसके बाद हम इसको लगाएं। तो ये देखा गया कि हम लोग इसमें कम से कम साल में तीन बार इसको हम हार्वेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, एक बार जून में, एक बार करीब सितंबर में, एक बार नवंबर दिसंबर में। मुझे लग रहा है गुजरात में चार हार्वेस्ट भी हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ विंटर नहीं होता, इसलिए जनवरी में भी हमें हार्वेस्ट यहाँ मिलेगा। नॉर्थ में नहीं मिलता, क्योंकि नॉर्थ में विंटर आ जाता है, ठंडक में ग्रोथ नहीं होती, तो ठंडक में नॉर्थ में तीन हार्वेस्ट मिलती हैं, यू पी में, पंजाब में, मध्य प्रदेश, वहाँ पर। लेकिन गुजरात में चूंकि पूरे टाइम करीब करीब एक जैसा मौसम रहता है, ठंडा नहीं पड़ता है, इसलिए यहाँ पर चार हार्वेस्ट भी हो सकती हैं। और जो उत्पादन की जो हम बात कर रहे हैं वो शायद यू पी से ज़्यादा यहाँ होगा। फिर जैसे मैंने कहा कि इसमें लगाने का तरीका बड़ा आसान है कि हम शुरू में क्या करते हैं कि जैसे जो हमने खेत है उसकी जुताई की, फिर खेत में हम लोग वो ऑर्गेनिक खाद मिलाते हैं, जैसे गोबर की खाद जिसको हम बोलते हैं ना, फार्म यार्ड मेन्योर, गोबर की खाद मिला सकते हैं, मुर्गी की खाद मिला सकते हैं। लेकिन ये जरूर हम किसान भाई ध्यान रखें कि गोबर की खाद जब हम मिलाएं तो गोबर की खाद अच्छी तरीके से डिकम्पोज हो। मतलब कच्चा गोबर मिलाने से कई बार किसानों को मैं ये बता दूं, इसी खेती की बात नहीं, किसी भी खेती में अगर कच्चा गोबर की हम खाद डालते हैं तो वो ज़्यादा कई बार नुकसान ज़्यादा कर जाती है, उसमें फफूंद लग जाएगी, उसमें इंसेक्ट्स लग जाएंगे, तो फायदा कम होगा, नुकसान ज़्यादा होगा। इसलिए गोबर की खाद डालते समय हम ये सावधानी रखें कि जो गोबर की खाद हो वो ठीक तरीके से अच्छी पुरानी हो या सड़ी हुई हो, उसको डालें, ठीक है। फिर बाद में अगर वो जब पौधा लग जाता है उसके बाद में यूरिया से जो है टॉप ड्रेसिंग करते हैं नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर के तौर पे, क्योंकि हमें इसमें वेजिटेटिव ग्रोथ चाहिए, बायोमास चाहिए, इसलिए नाइट्रोजन डालना पड़ता है। फिर जैसे मैंने कहा ना, कटिंग से पौधा बनता है। आप अगर देखा हो आपने स्टीविया, मैं दिखाऊं आपको, छोटा सा ऊपर की एपिकल बड होती, जो पौधा होता है ना ऊपर का हिस्सा, उसके उसको काट लीजिए और काटने के बाद में उसको मिट्टी में, सैंड में लगा दीजिए, चाहे बेड में चाहे पॉलीथीन में। पंद्रह दिन में, फरवरी में पंद्रह दिन में रूट आ जाती है, मतलब बहुत आसानी से इजी टू रूट है, तो पंद्रह दिन में आ जाता है। तो पंद्रह दिन में पौधा आपका तैयार हो जाएगा। आप और उसके बाद आप उसको लगा दीजिए। जितनी अच्छी रूट डेवलप होगी उतना ही पौधा आपका अच्छा जमीन में लगेगा। तो ये तरीका है कटिंग लगाने का।
फिर जैसा मैंने कहा ना फील्ड प्रिपरेशन, हम लोग क्या कहते हैं, एडवोकेट करते हैं कि भाई इसको रेज्ड बेड से लगाएं। आप समझते हैं जो बेड जो है ऊंचे उठे हुए होते हैं तो रेज्ड बेड से लगाते हैं, जिससे कि ड्रेनेज की समस्या ना हो, कि अगर ज़्यादा पानी हो तो वो बीच से निकल जाए। तो ये रेज्ड बेड में हम लोग लगाते हैं। मैं अभी बात कर रहा था, मैडम से नीचे बैठी हुई हैं, कि भाई खेती के हमारे मोदी जी ने कहा कि हमें दो हज़ार बाईस तक, ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक किसानों की आमदनी जो है दुगनी करनी है। तो अब ये लक्ष्य है सरकार का। मुझे लग रहा है दो तरीके हो सकते हैं, मैं अभी यही बात कर रहा था। एक तरीका कि हम किसी तरीके से उत्पादन बढ़ाएं, किसान की जो फसल है उसका उत्पादन बढ़ाएं और कीमत बढ़ाएं, तो उत्पाद तो बढ़ेगा, उत्पादन बढ़ेगा, रेट बढ़ेंगे तो उसकी उसका फायदा होगा, एक तरीका। दूसरा तरीका यह है कि हम किसी तरीके से जो कास्ट ऑफ प्रोडक्शन है, मतलब जो खेती की जो लागत है उसको कम करें, तो एक तरीका ये हो सकता है। तो मुझे लग रहा है कि एक ये भी हमें सोचना पड़ेगा हमारे किसानों को कि हम किस तरीके से कास्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटाएं। जैसे कई बार हम खाद बहुत फालतू मात्रा में डाल देते हैं, खेत को जरूरत नहीं होती लेकिन खाद हम डाल देते हैं, तो हमें सोचना पड़ेगा कि हम कहाँ पर उसको रोकें, कि हम कितनी, हमें ऑप्टिमम कितनी जरूरत है। यही हाल इंसेक्टिसाइड्स का है। तो कई बार हम अननेसेसरी जो है वो इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स को डालते रहते हैं, जिससे कास्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाती है। दूसरा, आजकल हम किसानों के हम लोग किसानों के साथ रहते हैं, बात करते हैं, तो एक लेबर की बड़ी भारी समस्या है कि लेबर नहीं मिलता, सारा पैसा लेबर में काफ़ी कास्ट इंसेंटिव हो जाएगा। तो अब एक तरीका यह है कि हम किस तरीके से बहुत सारे एग्रीकल्चरल ऑपरेशंस को मैकेनाइज कर दें। अगर हम मैकेनाइज कर देंगे तो शायद कास्ट ऑफ प्रोडक्शन थोड़ी घट जाएगी। उसमें एक किसान, हर गांव में जरूरत नहीं है कि हर आदमी किसान वो के पास इंप्लीमेंट हो। अगर एक किसान एंटरप्रेन्योर ये स्टार्ट कर दे कि भाई हम सबको सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे, जैसे शायद कुछ एनजीओज ने, कुछ यंग स्टार्टअप्स ने शुरू किया, सो वो उनको लोगों को सुविधा प्रोवाइड करेगा। अगर ये हमें बेड्स बनाने हैं तो ट्रैक्टर हमें प्रोवाइड करा देगा हमारे किसान को, जो ये बनाने के लिए जो इम्प्लीमेंट्स हैं वो प्रोवाइड करा देगा, तो उससे कास्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाएगी। तो ये एक तरीका है जो हमें सोचना पड़ेगा। ये देखिए हम लोगों ने रिजर्व्स बनाए हैं, जैसे शुगर केन की प्लांटिंग करते हैं ना, तो इस तरीके से रिजर्व्स होते हैं। हम लोगों ने बहुत रिसर्च की, इस पे कई सालों से काम कर रहे हैं स्टीविया पे। ये देखा कि भाई कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कैसे घटाया जाए। तो एक तरीका ये है कि मैनुअल जब बनाते हैं रिजर्व्स तो काफ़ी पैसे लगते हैं, ट्रैक्टर से बनता है तो बड़ा आसान हो जाता है, किसान को भी आसानी और बनाने में भी आसानी। तो एक तरीका ये है कि हम मैकेनाइज कर दें। ये खेत है स्टीविया का, इस तरीके से आपके खेत में लग जाती है। जैसे मैंने कहा ना, बीच में जो रिजेज हमने बनाई है इससे वाटर ड्रेन आउट हो जाता है, एक्स्ट्रा वाटर है। सो इसमें स्प्रिंकलर लग सकता है, रेन गन्स लग सकता है। हम लोगों ने रेन गन लगाई है, because we are giving irrigation through rain guns. Rain guns हम लोगों ने लगाया हुआ है, उसका एरिया थोड़ा ज़्यादा होता है, स्प्रिंकलर is more effective. वैसे अगर हम यहाँ गुजरात में करना चाहते हैं तो हम लोग वो लगा सकते हैं, drip irrigation also we can put, लेकिन ड्रिप इरिगेशन थोड़ा महंगा है। ये ये है तरीके, इस तरीके से। फिर जैसे हम लोगों ने एक प्लांट, ये प्लांटिंग करने के लिए एक प्लांटर भी किया। वैसे तो जैसे मैंने कहा ना, बेड में किसान ट्रेडिशनली कैसे लगता है कि बैठ बैठ के पौधा लगाता है, कि जैसे एक पौधा लगाया, फिर आगे बैठा, फिर ऐसे बैठा, और बैठ बैठ के पौधे लगाते हैं, उसमें समय ज़्यादा लगता। हम लोगों ने ये एक प्लांटिंग डिवाइस एक डिवाइस किया है, इससे हम लोग जो आदमी लगाने वाला है वो ऐसे ही प्लांट कर सकता है खड़े खड़े, तो प्लांटिंग डिवाइस से ये पौधा लग जाता है। ये एक फ़ायदा है। ये हैंड ऑपरेटेड है, इसमें बार बार झुकना नहीं पड़ता, तो इससे एफिशिएंसी किसान की काफ़ी बढ़ जाती है। So this we have done. And जैसा मैंने कहा ना कि ये और की ये है कि स्टीविया में वीडिंग is very essential. जैसे आपने जब भी क्रॉप लगाई उसके तुरंत बाद उसको इरिगेट करना है, पानी देना है, जिससे कि पौधा अच्छी तरीके से ज़मीन में जम जाए। और एक बार लग गया फिर उसकी वीडिंग करनी है आपको एक हफ्ते या पंद्रह दिन के बाद, कि अगर खेत में एक बार वीड आ गई तो फिर कंपटीशन हो जाएगा, फिर आपकी क्रॉप कमज़ोर हो जाएगी। तो ये आपको करना है, वीडिंग करनी है। और अगर सारे के सारे पौधे आप लगाएंगे तो सब नहीं बचते, कुछ मरेंगे, तो जब मरने वाले जो पौधे हैं उनको आप रिप्लेस भी कर दें, उसमें दूसरी पौधे लगा दें, एक ये तरीका है। फिर जैसे मैंने कहा कि ये ये देखिए हम लोगों ने प्लास्टिक मल्च दिया है। ये जब पौधा लगाते हैं शुरू में तो ये इसमें दो तीन टिलर्स होते हैं, इसको हमने इरिगेट कर दिया, ठीक है। फिर ये मल्च है, अगर मल्च हम लोग देते हैं प्लास्टिक और पैडी या उसका एक्स्ट्रा का mulch, so it controls weed, weed नहीं बढ़ने देता ये, और वीड को कंट्रोल करके रखता है। तो ये ये है। तो अगर हम स्ट्रा लगाते हैं या प्लास्टिक मल्च लगाते हैं तो ये नहीं उगने देता। फिर इसमें क्या है, मैंने कहा ना कि वो पिंचिंग एंड प्रूनिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने वो पढ़ा ना कि अगर आप इसको नहीं काटेंगे तो फसल अच्छी नहीं होगी। जैसे ही पौधा आपका बड़ा हो इसको ऊपर से काटना है, मतलब इसको कहते हैं पिंचिंग। अगर ऊपर से हम उसको काट रहे हैं टिप के पास से, सो it's pinching, और अगर एग्जॉस्टिव हम नीचे से काट रहे हैं तो प्रूनिंग हो गई। तो इसमें जो कटाई है, प्रूनिंग और पिंचिंग का बड़ा इंपॉर्टेंट। हमें कैसा पौधा चाहिए जिसमें नंबर ऑफ ब्रांचेस ज्यादा हो, बुशी हमें बनाना, बुश समझते हैं, जैसे झाड़ी नुमा पौधा हमको चाहिए। तो नीचे से अगर हम नहीं काटेंगे तो एक टिलर होगा, अगर हम उसको एक एक कल्ले को काटेंगे तो उसमें से चार कल्ले निकलेंगे, फिर चार को काटेंगे तो सोलह निकलेंगे, सोलह को काटेंगे फिर साठ कल्ले, पचास कल्ले निकलेंगे। तो जितने ज्यादा नंबर ऑफ टिलर्स होंगे उतनी अच्छी, उतना अच्छा पौधा होगा, उतना ज्यादा हमें बायोमास मिलेगा। जैसे ये मैंने कहा, ये देखिए ये पौधा हमने सीधे बढ़ने दिया, एक सीधा बढ़ता चला जा रहा। हमें वैसा नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि हम उसको बीच बीच में काटते रहें, उसको पिंचिंग करते रहें, उसको प्रून करते रहें बाद में।
ये ये पंद्रह दिन के बाद, एक महीने के बाद इस तरीके से पौधे हो जाते हैं, ठीक है। ये उसका न्यूट्रिएंट साइकिल है। जैसा मैंने कहा ना कि ये न्यूट्रिएंट साइकिल है कि दो पहले हम अगर उसको हा हा two weeks after first harvest, जब हम हार्वेस्ट करते हैं उसके बाद हम चालीस के जी जो है यूरिया देते हैं पर हाफ पर क्वार्टर एकड़। फिर छः वीक में फिर हम ह्यूमिक एसिड माइक्रोन्यूट्रिएंट का स्प्रे करते हैं। फिर दस वीक के बाद फास्फोरस रिच फोलियर स्प्रे करते हैं। मतलब हमें न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट करना है। जैसे जब हम हम, हम जितनी बार भी हार्वेस्ट करते हैं उसके बाद, I think time is over ना, okay. So this is the healthy plant. जैसे अगर हम स्टीविया की बात करें, हमें इस तरीके का कैनोपी चाहिए, इस तरीके की झाड़ी नुमा पौधा चाहिए जिसमें जो शाखाएं हों, जो नंबर ऑफ टिलर्स हैं वो ज़्यादा हों, तो ज़्यादा बायोमास मिलेगा, एंड ज़्यादा बायोमास मिलेगा तो लीव्स ज़्यादा होंगी। And we are concern only in leaves because जो यूजेबल पार्ट है वो पत्तियां हैं, डंठल हमें निकाल देना है उसका, मैं आपको बताऊंगा कैसे। ये पैंतालीस डेज के बाद, ये थर्ड हार्वेस्ट के बाद, this is harvesting technique. हमें ऊपर से हार्वेस्ट करना है, वो सिकल होता ना हंसिया, उससे हमें काट लेना है। अभी तक हार्वेस्टिंग मैकेनाइज नहीं हम लोग कर पाए हैं, अभी हम लोग हंसिया से ही काट रहे हैं उसको, तो इसको मैकेनाइज कर सकते हैं। अरे भाई ये चल नहीं रहा तुम्हारा ये ये मैं, मैं कह रहा था कि ये हार्वेस्टिंग इस तरीके से करते हैं, जैसे फीड में तैयार हो गई, फिर हम लोग हंसिया से उसको काटते हैं, सिकल से मैनुअली। ये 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 खेत में कटने के बाद है, इस तरीके से उसको काटते हैं हम लोग कॉलर से। फिर उसके बाद इसमें नंबर ऑफ जो नए टिलर्स जो है वो निकलते हैं। ये है, ये जैसे आपने काट लिया खेत से, एक पौधा दिख रहा है उसका क्लो, वो क्लोज भी, एंड यहाँ से जो है नए टिलर्स, नए शूट्स इमर्ज होते हैं। So we want maximum tillers. तो इसका जो जो प्रोडक्शन है वो सेकेंड ईयर में ज़्यादा होता है। पहले साल जब आप लगाएंगे, क्योंकि नंबर ऑफ ब्रांचेस कम होंगी, so you will get less production. लेकिन अगले साल, दो साल बाद या अगले साल, एक साल के बाद जब समर में आपका जो प्रोडक्शन होगा उसमें नंबर ऑफ टिलर्स ज़्यादा होंगे, तो आपको ऑप्टिमम जो मैक्सिमम प्रोडक्शन है वो सेकेंड ईयर में मिलेगा, सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में।
So this and then drying is very important. फिर इसको हम सुखाते हैं, it has to be dried at the farm. तो एक तरीका है कि हमने कोई बड़ी शीट पॉलीथीन की बिछा ली, वो डिपेंड करता है कि हमारे कितने क्षेत्र में लगा हुआ है। और उसके बाद इसको पत्तियों को हमें सुखाना है। हमने क्रॉप काट ली और उसके बाद पानी से धो के फिर हमने उसको किसी पॉलीथीन शीट पे या उस पर बिछा दिया। तो इसको फिर ड्राई करना है, क्योंकि अगर मॉइस्चर रहेगा तो खराब हो जाएगी, तो ड्राई तो करना है। तो इनिशियली इसको पहले धूप में ड्राई करते हैं, फिर छाया में सुखाते हैं। तो ये हम लोगों ने ये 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 तरीका है ड्राई ड्राइंग का। ऊपर ऊपर स्किप हो गई, और पहले, हाँ, और इसके पहले, इसके पहले ये ये जैसे इस इसके पहले वाला एक बस छोड़ दीजिए, ये नहीं बढ़ रहा है। नेक्स्ट नेक्स्ट, हाँ this one please. सो ये इस तरीके से हम लोगों ने बनाए हैं कि जैसे एक सिंपल स्ट्रक्चर किसान बना के खड़ा कर सकता है कि हमने कोई लोअर अगर लो कास्ट में बनाना है तो हमने चार पिलर्स लगाए, ऊपर से एग्रो शेड नेट आती है, एग्रो शेड नेट हमने लगा दिया। एग्रो शेड नेट में क्या होता है, नीचे से हवा भी जाती रहती, और वो जैसे लगा हुआ है एग्रो शेड नेट लगा दिया और उसके ऊपर उसके ऊपर हमने पत्तियां बिछा दी और वो सूखता रहता है। फिर अगर ज़्यादा खेती हो रही एक हेक्टेयर के लिए तो हम इस तरीके से कोई फील्ड में पोर्टेबल डिवाइस भी बना सकते हैं जिससे हम उसको ड्राई करें। ड्राइंग बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर पत्ती ठीक से नहीं सूखेगी तो रेट कम हो जाएगा, अच्छा नहीं, गुणवत्ता अच्छी नहीं होगी और नहीं ठीक से होगा। तो ड्राइंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने जैसे कहा ना कि लो कास्ट ड्राइंग का तरीका तो ये है कि हमने एग्रो शेड नेट लगाई और वो हम दो तीन टीयर जैसे दिखा रहा है ना, नीचे एक है, फिर डबल डेकर टाइप जैसे बस नहीं होती, एक नीचे लगा है एक ऊपर लगा है, ऊपर से हमने शेड लगा रखी है। तो ड्राइंग is very important, उसको ठीक तरीके से ड्राई करना है। और हाँ नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, इसके पहले तो ये इस तरीके से जो जो है ये मैंने जैसे मैंने कहा कि ये these are the key factors. देखिए मैंने कहा कि ये चार पाँच साल की क्रॉप है, ऐसे खेत में लगाएं जो आप तीन चार साल के लिए स्पेयर कर सकते हैं। नंबर एक बात किसान को सोचना पड़ेगा कि ऐसा नहीं कि छः महीने के बाद है कि आपने छः महीने बाद निकाल दिया। दूसरा, फिर लगाने के पहले हम क्या लगा रहे हैं, कौन सी वैरायटी लगा रहे हैं, ये बहुत ध्यान रखने की बात है। हम लोगों ने पिछले पाँच सात सालों से काम किया है, चाइना से, इन पैराग्वे से, साउथ अमेरिका की और कंट्रीज से, कई जगह से हम लोगों ने मटेरियल वहाँ से लेके आए हैं, एक्सपोर्ट किया, उसको यहाँ अलग अलग जगहों पे टेस्ट किया है और एक्लेमेटाइज किया है। So we have a good variety जिसमें स्टीवियोसाइड अच्छा है, रेबिडियोसाइड ज़्यादा मात्रा में है, जो शायद इंडिया में किसी के पास और नहीं है, जो हम लोगों के पास में वैरायटी है। So we are ready to give you, farmers के साथ हम लोग करना चाहते हैं। एक बात तो वो लगाने के पहले आप ये जरूर देख लें। फिर क्या है, आपके पास रेडी मार्केट है, जैसा मैंने कहा कि आपके खेत से बिक जाएगा। एक बस ये है कि ये नहीं होगा कि कोई किसान अगर एक एकड़ में लगाता है तो शायद किसी आदमी के लिए शायद संभव नहीं होगा कि आपके खेत से खरीदे। इसलिए मैं ये कहूँगा कि एक क्लस्टर अप्रोच, जैसे एस एच जी बनाते हैं ना, एक ग्रुप बनाइए, एक समूह बनाइए और समूह में आठ दस किसान मिलके खेती करें। कम से कम ऑप्टिमम जो है वो बस खत्म है, कम से कम ट्वेंटी हेक्टेयर्स करीब ट्वेंटी एकड़ कम से कम हो एक किसान के पास, एक जगह, एक गांव में, एक क्लस्टर में, तो कम से कम वहां पर ड्राइंग यूनिट या प्रोसेसिंग यूनिट लगाई जा सके। तो ये हमें सोचना पड़ेगा किसानों को कि हम लोग कई लोग मिल के खेती करें बजाय एक आदमी करने के। तो एक समूह बनाने की जरूरत है जिसमें हम काम करें। एक ये हो गया। और फिर जैसा मैंने कहा कि कोई मार्केट की कोई कमी नहीं है, कोई कितने भी आप पैदा करें तो लोग खरीदने को तैयार हैं। आपके खेत से आपके आएंगे, आपके साथ पहले बाई बैक एग्रीमेंट उनका करा देंगे कि भाई वो बाई बैक एग्रीमेंट करेंगे, जब आप कहेंगे हाँ भाई ठीक है, now we are ready, then we will start, फिर हम लोग खेती करेंगे। मुझे लग रहा है समय शायद कम है। ये कॉन्टैक्ट एड्रेस है, ये कंपनी है जो इसको कर रही है, उसका ये डिटेल है, आर्बोरियल एग्रो इनोवेशंस, नई दिल्ली में बेस्ड हैं ये लोग, इनके ऑपरेशंस कहीं और जगह हो रहे हैं। ये उनका नंबर है और ये इनका फ़ोन नंबर है, ये ईमेल है, ये इससे खेती हो रही है। तो अगर आप लोग करना चाहें तो ये हो सकता है, ठीक है। फिर जैसे मैंने कहा यहाँ गुजरात में मैं ये बताना चाह रहा था कि मैं फोटो दिखाता हूँ आपको कि यहाँ पर बगीचे काफ़ी लगे हुए हैं, आम के बगीचे हैं, कुछ हैं आर्चर्ड लगा रखे हैं किसानों ने। तो ये कुछ ऐसी क्रॉप्स हैं जो उन आर्चर्ड्स के बीच में आ सकती हैं। जैसे कुछ तो आप लोग शायद लगा रहे हैं, जैसे ये सतावर के साथ में ये वो लगा हुआ, सतावर नीचे लगा हुआ है, सतावर समझते हैं, हल्दी लगी हुई है। तो यहाँ पर जो आम के बगीचे हैं या जो आर्चर्ड हैं आपके, उसमें आप लोग सतावर लगा सकते हैं, बहुत अच्छा है। और सतावर का भी काफ़ी अच्छा मार्केट है, इसकी खेती भी हो सकती है। आप देखिए सतावर लगा हुआ और ये पॉपुलर लगा है ऊपर, पॉपुलर होता है ना एक पेड़, पॉपुलर तो गुजरात में नहीं आता, लेकिन दूसरे और एक, एक पेड़ जो मैंने आपको दिखाया है, मेलिया एजाडिरेक्टा है। मेलिया हम लोगों ने, हमारे संस्थान ने एक वैरायटी डेवलप की है, उसको कहते हैं मेलिया डूबिया, बर्मा ड्रेक के नाम से। उसकी लकड़ी अच्छी बिकती है, गुजरात में हो जाती है, पानी की कम आवश्यकता है और छः सात साल में किसान उसको हार्वेस्ट कर सकता है। पॉपुलर जैसे उसके फायदे होते हैं। ये कुछ इंस्टीट्यूट है जो आपके संस्थान में थे और ये हमारे जो है ये इंस्टीट्यूट है जिनसे आप मदद ले सकते हैं, हमारे अलावा आपके गुजरात में है ये सब। नेक्स्ट, ये हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा कि भाई ये जो है मेडिकल साइंस ये तो हो गया, it's over. तो ये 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 मैं बताना चाह रहा था आपको कि हमें लग रहा है कि हमें जो हमारे जो जो हमारे पेड़ पौधों से या जो हमारी परंपरागत चिकित्सा पद्धतियां थी उन पे हमें वापस आने पड़ेगा अगर हमें हेल्थ फॉर ऑल का जो सपना है वो पूरा करना है। तो मुझे लग रहा है जड़ी बूटियों के अलावा कोई विकल्प हमारे पास है नहीं, और जिस तरीके से हमारी पॉपुलेशन है दुनिया में, हम बढ़ रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि ये काफ़ी अच्छा एक सेक्टर हो सकता है जिसमें ग्रोथ की बहुत संभावना है और अभी पंद्रह परसेंट पर एनम की स्पीड से ये ग्रोथ ग्रो कर रहा है। Thank you आप सब लोगों का मुझे सुनने के लिए, इतना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं ऑर्गेनाइजर्स का बड़ा धन्यवाद करूंगा कि मुझे उन्होंने यहाँ बुलाया और अपनी बात कहने का मौका दिया। आप सब लोगों का धन्यवाद, किसान भाइयों का नमस्कार।